Maha cartoon TV.
Hello दोस्तों, आज मैं आपको पंचतंत्र की एक और नई कहानी सुनाऊँगा, जिसका नाम है भूतिया बगीचा। किसी गाँव में मिष्ठी नाम की लड़की अपने माता-पिता के साथ रहती थी। मिष्टी के पिता सब्जियों की खेती करते थे। एक बार उनकी फसल बहुत अच्छी हुई। वो सब्जियाँ बेचने बाजार गए और शाम तक सब्जियाँ बेचकर वापस आ गए। घर आकर उन्होंने अपनी पत्नी से कहा,
हम कितना मेहनत करते हैं, तब जाकर हमें थोड़ा पैसे मिलते हैं और ये दुकानदार इन्हीं सब्जियों को ऊँचे दाम पर बेचकर पैसा कमा लेते हैं। ना जाने हमारी मेहनत का सही फल कब मिलेगा।
आप सही कह रहे हैं, लेकिन आप कोनो चिंता नहीं कीजिए, सब ठीक हो जाई हैं।
मिष्ठी अपने माता-पिता की बात सुन रही होती है। वो मन ही मन सोचती है।
काश मैं अपने माता पिता की कुछ मदद कर पाती।
अगले दिन जब वो घर के बाहर खेल रही होती है, तब उसे एक सुंदर तितली नजर आती है। मिष्टी तितली के पीछे भागती है। कुछ दूर जाकर वो तितली का पीछा करते हुए एक बगीचे में पहुँचती है। तितली एक सुंदर फूल पर जाकर बैठ जाती है। मिष्टी थक जाती है और उसी फूल के सामने बैठ जाती है।
हे भगवान, कितना भगाया इस तितली ने। ये तितली ये तितली है बहुत सुंदर, पर इस बगीचे के फूल भी कितने सुंदर हैं। मैं यहाँ हर रोज आऊँगी। मेरा कोई दोस्त नहीं है तो क्या हुआ, मैं यहाँ इन फूलों के साथ खेलने आऊँगी।
मिष्टी के इतना बोलते ही एक आवाज आती है,
मिष्टी, मुझसे दोस्ती करोगी?
मिष्टी इधर-उधर देखती है, लेकिन उसे कोई नजर नहीं आता। वो आवाज फिर सुनाई देती है।
मैं यहाँ हूँ मिष्टी, मैं वही तितली हूँ जिसके पीछे तुम इस बगीचे तक आई हो।
मिष्टी तितली को बोलता देख हैरान रह जाती है और उससे पूछती है।
तुम बोल सकते हो, लेकिन कैसे? हाँ, मैं बोल सकती हूँ मिष्टी। यहाँ के सभी फूल भी बोल सकते हैं। पहले ये बताओ, क्या तुम हमसे दोस्ती करोगी? हाँ, क्यों नहीं, मेरा कोई दोस्त नहीं है। तुम सब मेरे दोस्त बन जाओगे और हम सब साथ खेलेंगे, बहुत मजा आएगा।
तभी बगीचे में किसी भयानक राक्षस की हंसने की आवाज सुनाई देती है। राक्षस की आवाज सुनकर मिष्टी बहुत डर जाती है। तितली मिष्टी को एक पेड़ के पीछे छुपने को कहती है। मिष्टी फटाफट पेड़ के पीछे छुप जाती है और सारा नजारा वहाँ से देखती है।
कौन है यहाँ? मुझे किसकी आवाज़ आ रही थी?
मैं इन फूलों से बात कर रही थी।
<laughs> अब यही तुम्हारी ज़िंदगी है। इन्हीं फूलों से बात करके अपनी ज़िंदगी गुजारो। वापस इंसान बनना अब तुम्हारे नसीब में नहीं है।
लेकिन तुम हमें वापस इंसान क्यों नहीं बनाना चाहते?
अगर वापस इंसान ही बनाना होता तो मैं तुम्हें तितली क्यों बनाता? वैसे भी मेरे अलावा तुम्हें कोई इंसान नहीं बना सकता, क्योंकि उसके लिए उस इंसान को ऐसा काम करना होगा जो आसान नहीं है। <laughs>
ऐसा क्या करना होगा?
इस गाँव में जो नदी बहती है, उस नदी के पानी को इस बगीचे में बरगद के पेड़ के नीचे दबे एक मटके में मिलाकर किसी इंसान को तुम पर और बाकी सब पर छिड़कना होगा, तभी तुम मेरे माया जाल से आज़ाद हो पाओगे।
उस मटके में ऐसा क्या है?
उस मटके में जादुई मिट्टी है, जिसकी रक्षा सांप कर रहे हैं। वैसे भी लोग इस बगीचे को भूतिया बगीचा कहते हैं। ये सोचना व्यर्थ है कि कोई इंसान तुम्हें या किसी और को यहाँ आकर आज़ाद करा पाएगा। <laughs>
सारी बातें सुनकर मिष्टी बहुत घबरा जाती है।
मिष्टी, तुम यहाँ से चली जाओ। अगर इस राक्षस ने तुम्हें देख लिया तो ये तुम्हें खा जाएगा। दोस्त, मैं तुम सबकी मदद करना चाहती हूँ, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा ये करूँ तो कैसे। नदी का पानी तो मैं फिर भी ले आऊँगी, लेकिन मटका ढूंढकर सांप से कैसे लूँगी? मिष्टी, मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ, लेकिन इस काम में बहुत खतरा है। अगर उस राक्षस को पता चल गया तो वो तुम्हें नहीं छोड़ेगा। अब तो कुछ भी हो जाए, मुझे अपने दोस्तों के लिए ये काम करना ही होगा। बस ये बताओ कि वो राक्षस यहाँ कब कब नहीं होता।
तितली मिष्टी को सब कुछ बताती है। कुछ देर के बाद राक्षस बगीचे से चला जाता है। मिष्टी फुर्ती से नदी का पानी लेने जाती है। कुछ देर में मिष्टी एक मटके में पानी लेकर आती है और उसे एक पेड़ के पीछे छुपाकर रख देती है। फिर वो बरगद के पेड़ के पास जाती है, जहाँ जादुई मिट्टी वाला मटका दबा हुआ होता है। मिष्टी को देखकर सांप बोलता है।
ए लड़की, चली जा यहाँ से, वरना अच्छा नहीं होगा।
मैं यहाँ जादुई मटके से मिट्टी लेने आई हूँ। कृपया मुझे वो मिट्टी लेने दो।
ये नहीं हो सकता। चली जा यहाँ से। अगर राक्षस को पता चल गया तो वो तुम्हें और हमें मार डालेगा।
आप मेरी चिंता ना करें। मैं जानती हूँ, आप सबको राक्षस ने कैद कर रखा है। मैं आप सबको छुड़वाने आई हूँ। प्लीज़ आप वो मटका मुझे लेने दीजिए। इससे आप भी अपने असली रूप में वापस आ जाएँगे और अपने परिवार से भी मिल पाएँगे।
मिष्ठी की बात सुनकर सांप उसे वो मटका ले जाने देता है। मिष्ठी मिट्टी को पानी में मिलाकर सब पर डालने ही वाली होती है कि तभी राक्षस वहाँ आ जाता है। मिष्ठी जल्दी से एक पेड़ के पीछे छिप जाती है।
आ, आज भरपेट भोजन मिला है, अब थोड़ी देर आराम करूँगा।
राक्षस के सोने के थोड़ी देर बाद मिष्ठी वो पानी सब पर डालने ही वाली होती है कि राक्षस की नींद खुल जाती है।
ए लड़की, कौन है तू और यहाँ कैसे आई और ये क्या करने जा रही थी?
मिष्ठी राक्षस की बात सुनकर डर जाती है कि तभी तितली और उसके कुछ दोस्त उड़कर राक्षस की आँखों के आगे आ जाती हैं, जिससे राक्षस का संतुलन बिगड़ता है और मिष्ठी बगीचे से भाग जाती है। जाते जाते वो तितली और कुछ फूलों पर पानी छिड़क देती है। तितली, फूल और सांप सभी अपने असली रूप में वापस आ जाते हैं। वो सब परी बन जाते हैं। उन सब के परी बनते ही सब एक साथ राक्षस पर अपनी शक्तियों का प्रयोग करती हैं और राक्षस को मार देती हैं और मिष्ठी से कहती हैं।
तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद मिष्टी। तुमने अपनी जान की परवाह ना करते हुए हमारी मदद करके हम पर बहुत बड़ा उपकार किया है। मैं तुम्हें कुछ उपहार देना चाहती हूँ। बोलो, तुम्हें क्या चाहिए?
मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस आप सब हमेशा मेरे दोस्त बनकर रहिए।
तुम घबराओ नहीं मिष्टी, हम हमेशा तुम्हारे दोस्त रहेंगे। मैं तुम्हारे घर की स्थिति जानती हूँ, इसीलिए मैं तुम्हें ये डिब्बा देती हूँ। इसमें तुम्हें हर रोज एक सोने का सिक्का मिलेगा, जिससे तुम्हारे पिता की मदद हो जाएगी और तुम्हारे घर की आर्थिक स्थिति भी ठीक हो जाएगी।
धन्यवाद, पर वादा कीजिए, जब भी मैं आपको याद करूँगी तो आप मुझसे ज़रूर मिलने आएँगी।
वादा रहा।
परी मिष्ठी को वो डिब्बा देकर चली जाती है और मिष्ठी खुशी खुशी अपने घर आकर अपने माता पिता को वो सारी बात बताती है। मिष्ठी की बात सुनकर उसके माता पिता उसकी तारीफ़ करते हैं और डिब्बा पाकर बहुत खुश होते हैं। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि अगर हिम्मत से काम लें तो बड़ी से बड़ी मुसीबत का सामना किया जा सकता है।
अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हों तो इन्हें लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और हमारे कार्टून शो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।